नमस्कार दोस्तों, और आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल Anita Shikasha पे। चलिए, शिक्षा के अलावा आज हम फिर से एक कहानी के बारे में बात करेंगे। आज एक नई कहानी के साथ मैं आप लोगों के सामने हाजिर हुई हूँ और ये बहुत ही प्यारी सी कहानी है। जब मैंने इसको पढ़ा तो मुझे लगा कि ये आप सब लोगों के साथ मैं शेयर ज़रूर करूँ। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। बात पुरानी है। एक आदमी रेगिस्तान में भटक गया। आधा दिन निकल चुका था और रास्ते का कुछ पता भी नहीं था। वह समझ ही नहीं पा रहा था कि किस तरह उस रेगिस्तान से बाहर निकले और उसका जो गला है वो प्यास से सूखा जा रहा था, लेकिन पानी का दूर दूर तक कोई नामो निशान नहीं था। तभी उसे एक झोंपड़ी दिखाई दी। वह इस आशा में झोंपड़ी की ओर चल पड़ा कि वहाँ उसे पानी अवश्य मिल जाएगा और वह वहाँ रहने वाले लोगों से रेगिस्तान से बाहर निकलने का रास्ता भी पूछ लेगा। तो इस उम्मीद को लिए हुए वो वहाँ पहुँचा, लेकिन झोंपड़ी में पहुंचकर वह निराश हो गया। वहाँ कोई नहीं था। लेकिन उसके बाद भी उसने भगवान पर भरोसा रखा और झोपड़ी के वो अंदर चला गया। उसने सोचा कोई बात नहीं, यहाँ तो कोई दिखाई नहीं दे रहा, क्या पता अंदर ही शायद कोई हो, तो वो अंदर चला गया। झोपड़ी के अंदर एक हैंडपंप लगा हुआ था, तो वो बड़ा खुश हो गया क्योंकि अब उसे बहुत प्यास भी लगी हुई थी और वो इतना खुश हो गया कि उसे लगा कि अब मेरी जो प्यास है वो मैं यहाँ बुझा सकता हूँ। उसने भगवान को धन्यवाद दिया और हैंडपंप चलाने लगा, लेकिन काफ़ी प्रयास करने के बाद भी हैंडपंप नहीं चला, यानी उसमें से पानी नहीं आया। वह थक कर वहीं ज़मीन पर लेट गया। पानी के बिना उसे अपनी ज़िंदगी ख़त्म होती नज़र आ रही थी, क्योंकि ये हम जानते हैं कि जल ही जीवन है, बिना जल के हम नहीं रह सकते। हम बहुत लंबे समय तक अपने आप को जीवित नहीं रख सकते अगर हमें पानी ना मिले तो। तभी उसे झोंपड़ी की छत पर पानी की एक बोतल लटकी हुई दिखाई पड़ी। तब उसकी जान में जान आई और उसने सोचा कि चलो पानी तो है इस बोतल में, मैं अपनी प्यास बुझा सकता हूँ। उसने सोचा कि हे भगवान, ये भगवान की ही कृपा है कि पानी की ये बोतल उसे दिख गई। अब वह अपनी प्यास बुझा सकता था। उसने पानी की बोतल को जब नीचे उतारा, लेकिन जैसे ही वह पानी पीने को हुआ, उसकी नज़र बोतल के नीचे चिपके कागज़ पर पड़ी।
जिस पर लिखा था, इस पानी का इस्तेमाल हैंडपंप चलाने के लिए करें। जब हैंडपंप चल जाए तो पानी पी लें और फिर से इस बोतल में पानी भरकर वापस वहीं लटका दें जहाँ से आपने इसे उतारा था। कागज़ पर लिखे संदेश को पढ़कर एक बार तो आदमी सोच में पड़ गया कि क्या करे, यदि पानी हैंडपंप में डाला और वह नहीं चला तो सही तो यही होगा कि बोतल का पानी पीकर वो वहाँ से आगे बढ़ जाए। अब ऐसी असमंजस की जब स्थिति आती है आदमी के जीवन में, तभी उसकी सही पहचान होती है। ये परख का समय होता है। आप कोई और नहीं परख रहा होता उस समय, आप खुद ही अपने आप को परख रहे होते हैं कि आप में कितनी इंसानियत बाकी है या आप सही और गलत का निर्णय करने में कितने सक्षम हैं। फिर देखिए क्या हुआ। लेकिन अंत में उसने ऊपर वाले को याद किया और कागज़ पर लिखे संदेश पर भरोसा करने का निर्णय किया। <clears throat> उसने बोतल का पानी हैंडपंप में डाल दिया और हैंडपंप चलाने की कोशिश करने लगा। एक दो प्रयास में हैंडपंप चल गया और उसमें से ठंडा ठंडा पानी आने लगा। आदमी ने पानी पीकर अपनी प्यास बुझाई और बोतल में पानी भरकर उसे वापस उसी जगह लटका दिया जहाँ से उसने उसे उतारा था। झोपड़ी एक कोने में उसे एक नक्शा और एक पेंसिल का टुकड़ा मिला। उस नक्शे में रेगिस्तान से बाहर निकालने का, निकलने का रास्ता भी बना हुआ था। आदमी बड़ा खुश हो गया और भगवान को बार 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 उसने धन्यवाद दिया, बारंबार धन्यवाद दिया और वह नक्शा लेकर बाहर निकल ही रहा था कि सहसा वो भीतर गया, यानी उसको कुछ चीज़ याद आई तो वो वापस अंदर गया और उसने पानी की बोतल के नीचे जो लगा जो कागज़ था उस पर पेंसिल से लिखा, भरोसा रखें यह काम करता है। ऐसा इसलिए उसने क्यों लिखा होगा, क्या आप सोच सकते हैं? जहाँ तक मैंने इस कहानी को समझा है, मेरे विचार में उसने ऐसा इसलिए लिखा कि जो परिस्थिति उसके सामने आई कि आखिर पानी पीऊँ या हैंडपंप में डालूँ, तो वो तो सही निर्णय कर पाया, लेकिन अगर कोई व्यक्ति सही निर्णय नहीं कर पाएगा और उस पानी को पी लेगा बोतल वाले को, तो उसके बाद में अगर कोई व्यक्ति वहाँ पहुँचेगा तो वो किसी भी प्रकार से पानी तक पहुँच ही नहीं पाएगा, क्योंकि पानी तक पहुँचने का जो साधन जो उस नोट में उस लिखा हुआ था, उस कागज़ के टुकड़े में जो लिखा हुआ था उसका कोई मायने नहीं रह जाएँगे। तो इसलिए उसने लिखा, भरोसा रखें, यह काम करता है, ताकि आगे अगर कभी कोई वहाँ आए तो वो पानी पीने की सोचे ही नहीं, तुरंत ही हैंडपम्प में पानी डाल के और वो अपनी प्यास बुझा सके। उसी तरह से कोरोना की लहर में हमने ऑक्सीजन के लिए तड़पते हुए अपने लोगों को देखा है। परिवार की ओर से एक दो वृक्ष लगाकर भी हम ईश्वर के प्रति इसकी कृतज्ञता ज्ञापित कर सकते हैं। तो आइए हम सब लोग प्रण करें कि हम लोग अभी इस समय कम से कम दो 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 पेड़ अपने परिवार के हर सदस्य को कहें कि वो लगाएँ, ताकि हम अपने यहाँ पे हरियाली रख सकें और पर्यावरण में मदद भी कर सकें। हमारा मन भी लगा रहेगा, समय भी हम सदुपयोग कर पाएँगे। आइए, मंगल भवन अमंगल हारी, संकट मोचन बाबा, हनुमंत लाल जी से प्रार्थना करें, हमें समर्थ बनाएँ, विश्वास योग्य बनाएँ, स्वस्थ बनाए रखें और हमेशा हंसता हुआ चेहरा हमारे परिवारजनों का हम देखते रहें। तो चलिए चलती हूँ आगे, फिर एक नई कहानी के साथ आप सब लोगों से फिर मुलाकात होगी। और जाने से पहले आप लोगों को अगर कहानी अच्छी लगती हो तो इसे शेयर ज़रूर करिएगा, शेयर करना मत भूलिएगा। और अगर आपको सुनने में कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक और कमेंट ज़रूर करिएगा कि आगे इस तरह की कहानियाँ ताकि मैं आप लोगों के लिए आगे और लेके आती रहूँ। और अपने परिवार में पढ़ने वाले सब बच्चों से कहिए कि अगर अंग्रेज़ी उन्हें पढ़नी है तो छठी से लेके बारहवीं क्लास तक के सब बच्चे मेरे चैनल पे अंग्रेज़ी की पढ़ाई कर सकते हैं। और दसवीं क्लास के लिए मैंने अभी इंग्लिश का एक क्रैश कोर्स चालू किया है, जिसमें दसवीं क्लास के बच्चों का मैं पूरा कोर्स कंप्लीट करा रही हूँ एक महीने का, जिसके अंदर पूरा सिलेबस उनका कंप्लीट हो जाएगा। चार दिन की क्लासेस हो चुके हैं, आगे कंटिन्यू रहेंगी, तो जो भी चाहे तो इस क्लास को ज्वाइन कर सकता है। Have a nice day, thank you, bye bye.